नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल पर दोस्तों आज हम आपके लिए एक ऐसा पाउडर लेके आए हैं जो अगर आपके घुट्रों में गहप आगया है गुट्ना रिप्लेस्मेंट की नौबत आ गई है कैल्शिम की कमी हो गई है इस सब को ठीक कर देल जी हां दोस्तों आज आपको इस बवूल यान कीकर का ऐसा प्रयोग बताने जा रहे हैं जिससे अगर आपको घुट्नों में दर्द है यह इसको बदलने की नौबत आ चुकी है तो एक बार घुट्नों को बदलवाने की बजाए इस प्रयोग का जरूर करें और अपने जिसके चलते दोस्तों अधुनिक की विस्ता आपको जॉइंट्स प्रिपलेस की करने की चला देती है तो यह प्रयोग आपको ऐसी नौबत से बचा सकते हैं यह है बबुल का चूरन बबुल की फलीयों का चूरन दोस्तों इसका आपने सेवन करना है और सेवन कैसे करना है आपने ये भी आपको बताते हैं बहुत ही कारगर है आयुर्वेदिक है और इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है आपने एक गिलास ये गुनगुना पानी लेना है और इसमें आपने एक चमच ये चुरन का आपने एक चमच सेवन करना है और उपर से ये गुनगुना पा दिन में एक ही बार लेना है और खाना खाने के बाद लेना है बहुत ही कारगर चूरन दोस्तों ये जोड़ों के दर्द को आपको बिल्कुल अराम मिल जाएगा और इसके अलावा इसके और बहुत साई फाइदें दोस्तों अगर प्रशों में मर्दाना कमजोरी आ गई हो तो इस चूरन में इसी के बराबर जाएद एक चमच चूरन लेना है तो एक चमची मिश्री मिलागर पीस कर उसको आपने दिन में दो बार सुबह एक चमच और एक चमच शाम को आपने उस चूरन को मिश्री सिनत आपने उसके स्यवन करना है साधे पानी के साथ तिर से आपके विर्य गाड़ा हो जाएगा, कोई साइड bins निहीं, आपके जोडों का रिपलेस्पेन रिपलेस्मेंट को आपको साथ में बचा सकता है। लेगिन इसके साथ ही दूस्टों आपने ये सावधानी बरतनी है कि इस चोडों का आपने लेना गुंगने पानी के साथ ही है, थंड़े पाने के साथ बिलकुल नहीं लेना क्योंकि यह थोड़ा खुश्क होता है और आपको कब्ज किश्कायत कर सकता है अगर आपको कब्ज रासेडिट किश्कायत रहती है तो आप एक चमज की बिजाए अदा चमज ले सकते हैं लेकिन पाइल्स के प्रॉब्लम है अगर तो इस चोड़न का दोस्तों बिल्कुल भी सेवल नहीं करना बहती कारगर चोड़न है बहती ही पाइदमन चोरन है आप इसको ओन Monday मगा सकते है जैसे यह है जोस्तो बबुल किककरउफली पाउड़र इसको अदा काम धेनू मगा सकते हैं काम दानूं इसके के कंपनी है आप को अराम से मिल जाएगा तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी उमीद है आपको जानकर अच्छी लगी होगी बहुत ही कारगर चूर न दोस्तों कोई साइड फैक्ट नहीं है आप इसका इस्तिमाद जरूर कीजिए तो आप अपने दोस्तों को इजाज़त दीजिए फिर मिलत अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए नमस्कार धन्यवाद